एक इंग्लिश ओफिसर जो डिस्टिंग जगा पर सवर कह रहा था वहाँ कि लोकल लैंग्वेज सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती है जो उसके साथ इंटिमेट होगी और उसे लैंग्वेज सिखाएगी प्रॉलम तब आई जब उसे उसे प्यार हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको The Sleeping Dictionary यह Hollywood romantic movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते हैं हमारी story स्टार्ट होती 1936 में उस वक्त इंगलंड पर बहुत सारे देशों पर राज़ था अगर किसी को भी government job करना था तो उनके education के लिए उन्हें remote सी country में भेज दिया जाता था यहाँ बरोज सरूर करते थे जब वापस आते तब उन्हें ये job दे दी चाती है ऐसा है हमारा main character जिसकरा मैं जॉन इस सर्व करने के लिए सेवाग नाम की country में आया ये country उतनी develop नहीं थी यहाँ के बहुत सारे लोगों को उसकी language बिन्या आती है जॉन जब पहुचा तो जिसे उसकी language आती है उसे welcome करने के लिए आया हुआ था जॉन को फिर हो उसके officer के पास लेकर आता है जॉन के officer का नाम है Henry और Henry बहुत सारे सालों से यहां रह रहा है Henry उसे बुच्छता है कि तुम्हारे बस इतने सारे option थे तुम यही क्यों आये जॉन ने कहा कि मेरे फादर ने यही सर्व किया था इन लोगों को education देना चाहते थे अबने फादर की vision वो खुद complete करना चाहता है Henry उसे कहता है कि यह success हो नहीं पाएगा यहां के लोग बहुत ही अलग है इनने education देकर कोई भी फाइदा नहीं क्या local लोगों के tribe के head से मिलने के लिए फिर उसे लेकर गया Henry John से कहता है कि जो भी कहेंगे यह तुम्हें सब कुछ करना पड़ेगा वहाँ पर जाने पर उसे drink देते John drink नहीं करता पर यह उन लोगों का disrespect होगा तो इसी वज़े से John को drink करना पड़ता है यह drink एक बहुत ही beautiful लड़की लेकर आई थी इसका नाम है सलीमा जो हमारी और एक main character है John ने उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सारा drink किया और इसके बास सलीमा अपने friends के साथ नाच रही थी सब लोग फिर request करते इस John भी उन्हें कुछ perform कर कर दिखा है वो एक boring सी poem सुनाता है जो लोगों को पसंद नहीं आई फिर उसे pick up करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने dance किया सब लोग इस पर बहुत असे है उस आदमी का नाम में बदन सा है अगली सुपा John ने जो भी किया इसे वो बहुत ही embarrassed था आज हेंडरी अपने साथ सलीमा को लेकर आया था उसे कहता है कि ये तुमारी wife की तरह सारे काम करेगी John को कुछ भी समझ नहीं आता तो उसे समझाता है यहाँ की local language समझना बहुत important है और यहीं सिखने के लिए सलीमा तुमें help करेगी तुम उसके साथ intimate होगे और यही best way है language सीखने का क्योंकि बहुत सारी century से चलता आ रहा है John को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को जानता नहीं वो यह सब नहीं कर सकता हेंडरी ने कहा हम सलीमा को force नहीं करें उसने भी तुमें चुना है हेंडरी अब जॉन को force करने लग गया था तो जॉन मान गया पर हो कहता है कि मैं उसके साथ intimate नहीं होगा हेंडरी को इस पर गुसा आ किया और वहाँ से चला जाता है जॉन ने जो भी कहा इस सुज़े से सलीमा को भी उस पर गुसा आ किया इनकी area के border में कुछ Chinese लोग घुस कर आये थे और इनकी उनके साथ fight हुई है लोकल लोगों ने Chinese लोग को तो मार डाला पर अब border थे कि उन Chinese लोग के सर तोड़ कर लिया आए जाए जॉन ने काम बिलन साय को देता है पर बिलन साय ने monkey के head लाये थे जॉन ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत अस्ते है जॉन यहाँ new है और उसे कोई भी seriously लेता नहीं उसे इसके बारे में कुछ करना पड़ेगा वो जब घर पर आया तो जॉन के शेफ ने एक लड़का लाया हुआ था उसे कहता है कि मेरा nephew है तुमारे साथ intimate हो सकता है जॉन सलीमा के साथ intimate नहीं होता तो शेफ को लग रहा था कि यह है जॉन को इस पर गुस्सा आ जाता है उसने कहा कि यह सब नहीं चलेगा उसने गुस्से में सलीमा को भी fire कर दिया सलीमा भी गुर्से में बाहर निकल गे शेव जॉन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली के तो लोग समझेंगे कि वो बहुत ही अगली है उसका मजा गुडाएंगे जॉन भी फिर सलीमा के पीछे-पीछे गया वो कहता है हमारी कंट्री में ऐसा होता नहीं से मिलता है आजी उसे पुछती है तुमारी सलीपिंडिशनरी कैसी है सलीमा के प्रोफेशन को सलीपिंडिशनरी कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था तो उससे कुछ भी जाधा फरक नहीं पड़ता यहागगी ट्रेडिशन है तू उसने उसे accept कर लिया था रात में जॉन और सलीमा एक ही रूम में अलग-अलग बेड़ पर सोए सलीमा जॉन से पुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ intimate नहीं होते तो जब तुम्हारी शादी होगी तो तुम्हें कोई भी experience नहीं होगा जॉन मजाग में गहता है कि मैं ज़रा classes कर लूँगा जॉन उसे बुछता है कि तुमने मुझे choose क्यों किया सलीमा गहती है बाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकोल लोगों से मिलने के लिए जॉन गया हुआ था वो अभी भी उसकी कोई भी बात मान नी रहे वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था और बेलनसाय को इसमें कोई भी पॉइंट नजर नहीं आता जॉन उसे कहता है कि मैंने सुना कि तुम अंडर वाटर बहुत टाइम तक रह सकते हो तो उसके champion हो बेलनसाय कहता है कि हाँ तो जॉन उसके साथ अब competition करना चाता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही excited होके यह दोनों पानी में गए थोड़े टाइम बात बेलनसाय उपर आके और जॉन अभी भी पानी के नीचे ही था उलासली बाहर आया तो गेम जीट चुका था तो उसके बास oxygen cylinder है यहां के लोगों को oxygen cylinder के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उससे डर जाते है जॉन ने बेलनसाय कहार आया तो उसके सारी बाते मानने लग जाते है आज रह सलीमा जॉन को देथ हो गई थी यही language सिखते सिखते है उसे हाथ, नेक, इन सारे body organs के बारे में सिखा रही थी एक दुसरे को touch करने लग गया है और फिर intimate हो जाते है इसके बाद यह बार बार intimate होने लग गया एक रात intimate होने के बाद सलीमा यहां से जा रही थी जॉन कहता है, मेरे बेट पर ही सोच जाओ सलीमा उसे कहती है, कि हमारे tradition है दो लोग पास रात तक एक साथ उठें तो उन दोनों की engagement हो जाती है तो मेरे साथ engagement नहीं चाहते है अगली रात हेंडरी ने जॉन को अपनी घरबर बुलाया था हेंडरी के बेटी अपना education कम्लीट करकर इंगलंड से वापस आई थी यह सब एक साथ dinner कर रहे थे हेंडरी के बेटी का नाम में सीसिल सीसिल इंगलंड में यही के local लोकों पर research कर रही थी वो बातों-बातों में कहती है, यहाँ बहुत ही अजिब से tradition हुआ करते थे कोई new officer आया तो lineway सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जादी थी सीसिल को पता नहीं था कि आज भी यही tradition चल रही है सीसिल वंडर करती है कि उन दोनों में यह कोई भी feelings develop होगी हेंडरी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी feelings develop होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक tradition है जान कहता है कि उन दोनों में feelings develop हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडरी को यह बात बहुत ही गलत लगती है जान घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अरली दिन जान और सिसिल एक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च कर रही थी तो इसी रिसर्च के लिए जान उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता जॉन से कहती है कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आया एक डेंजरस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यह अच्छल में हो कहा रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलंस आया और सलीमा भी थी जाने से पहले एज़ी उसके पास आयी वो कहती है मेरी बेटी बहुत ही एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लेड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जान को यह बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो एजी कहती है जल्दी से इसके लिए हा कहे दो वो अनना तुमारे हाथ से हो चली जाएगी जान ने रात में सलीमा से बात की उसे बुशता है मुझसे पहले कि मेरे जैसे और भी ऑफिसर्स थे सलीमा कहती कि हाँ जान ने जिस तरीके से सिसिल के सामने उसे प्रोटेक्ट नहीं किया इस ओज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुश्सा थी उसे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जान उसे बुशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहे थी कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जान समझ गया कि उस पर वो गुश्सा है अगले दिन ये सब उस बिमारी को इन्विस्टिकेशन करने के लिए जगा पर पहुचे यहाँ पर और भी लोगों की बिमार पढ़कर डेथ हुई थी जान कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तब एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बलून साय ने उसे देख लिया था तो जान को बचा लेता है यह दोनों फिर उस आदमी का पीछा करते है उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जान समझ गया कि इस बिमारी की बीचे यही लोग होंगे वो जब वापस आये तो सलीमा भी बिमार पर चुकी थी जान ने इस बस हो जा तो रिलाइस करता है कि सलीमा ने राइस खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोगों को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राज सलीमा ने भी खाया था पर यह slow poison है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे हैं उनकी death हो जाती है अब यहाँ के जो local लोग थे यह बहुत ही dangerous है अगर उन्हें इसके बारे में पता चलेगा तो सारे लोग को मार डालेंगे बोलन साय जोन से पुछता है कि क्या मुझे इन्हें सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जोन भी उन्हें मारने के order दे देता है जोन ने realize कि सलीमा बिमार थी तो उसके लिए बहुत ही worried था वो उसके बिना जी नहीं सकता उसे ऐसा बात कहे देता है उसने उसे marriage के लिए प्रपोस्ट किया सलीमा कहती है हमें कोई भी allowed नहीं करेगा यह बहुत ही hard होगा जोन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ लेंगे जोन ने सलीमा के बारे में जब हेंड़ी से बात की तो हेंड़ी उस पर बहुत ही गुसा हो गया था तो गयता है ऐसा कुछ भी allowed नहीं यह हमारी government को disrespect होगी जोन सलीमा को जाने नहीं दे सकता इसा बात एजी ने सुने एजी ने उसे कहा कि सलीमा तुमारी पास थी अब तुम आगे बढ़ो हेंड्री उसे एक offer देता है कहता है तुम अब फिर से England जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तुम फिर से वापस आ सकते हो पर अगर तुमने offer नहीं ली तो उन मायनर्स को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुमें जेल में डाल दूँगा इसी के parallel में सलीमा को भी blackmail किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर सलीमा को request करते है सलीमा मानती नहीं तो उसे cage में डाल दिया गया था जॉन भागते भागते उसके पास आया सलीमा उससे कहती है मैंने तुमसे कहा था यह सब possible नहीं हेंडरी सलीमा और जॉन को last chance देता है अगर वो बाने नहीं तो इन दोनों को जेल में डाल दिया जाएगा सलीमा जॉन को जेल में नहीं देखना चाहती है तो कहती है कि अब मैं इससे कभी भी नहीं मिलूँगी सलीमा ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते है कि डारेकली एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से बूचती है या तुम्हारी कोई sleeping beauty थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुगा था तो जॉन ने फिरिजे रिसाइट किया कि हो उसी जगा पर जाएगा वहाँ आने पर इन्हें welcome किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को welcome करते हैं रात में इने movie दिखाए जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सिफ सलीमा को धून रहा था ये बात सिसिल ने notice किये वो जॉन के साथ रात में intimate होना चाहती थी पर इस thought को shake नहीं कर पाती उसे कहती है मुझे तुमारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शादी हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी life में खुश है सिसिल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने old घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और officer है उसकी और कोई sleeping dictionary इस officer का नाम था नेविल जॉन ने notice कि नेविल ने अपने sleeping dictionary को बहुत मारा है जॉन को इस बात पर बहुत गुशा है उसने नेविल को धमकी दी कि अगर तुमने face से उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुम्हारा private part कार्ट देगी सिसिल और जॉन जब से यहाँ है तो एजी उनको observation कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन की बीच में उनकी relationship उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौग लगा और वो सलीमा से मिलना चाहता था अपने शेव से बात करता है क्या हमारी meeting अरेंज करवाओ शेव ने अल्रेड़ी सलीमा से बात की थी वो सलीमा जौन से कुछ भी बात नहीं करना चाहती है एक जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाया जाता है जौन सलीमा से कहता है कि वो मेरा बेटा है मुझे उसे मिलना चाहिए सलीमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक सार देख लिया तो हमें मार डालेंगे जौन कहता है कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जौन को कंफरंट किया तो उसे सब को समझ में आ गया एजी कहती है मेरे हस्बन हेंडरी की बेक स्लीबिंग डिशनरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फिर से वापस चला जाएगा इसी वज़े से उसके साथ में 30 साल रही यही चीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूंगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखने के लिए वान करती है जौन इस बात को सिरेसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बेटे के साथ टाइम स्पैंट करने लग गया था यह पात जब बोलन साय को पता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक राद उसे मारने के लिए उसके घर पर पहुँश गया जौन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब यह इंसिडन बहुत ही सीरियस है हेंडरी कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुम्हारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जौन कहता है कि अगर तुम्हारी ऐसे ही और कोई रोटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हैं हेंडरी ने कहा यही सही होता ये बोलते हुए वो सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हेंडरी की बेटी है हेंडरी अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बुलंसाय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी के कहने पर हेंडरी के फोर्स में जॉन को बोलंसाय को डेट की सजा दिनी पड़ी वो अगले दिन बोलंसाय को हैंक करने वाले थे पर बोलंसाय नहीं एक बार जॉन की जान बचाई थी रात में जाकर उसे छुड़ा देता है कहता है यहां से दूर भाग जाओ रात में सलीमा भी उसे मिलने के लिए जॉन कहता है अगर हमें एक साथ रहना है तो यहां से हमें भाग जाना पड़ेगा इन्होंने भागने के लिए एक डिट डिसाइड की हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुसा था जॉन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेविल के पास जाने के लिए के लिए एज उसकी स्लिपिंग डिशनरी उसे ब्लैकमेल कर रही थी कि अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे पर इससे पहले ही शाम में सिसिल जॉन से बात करती है कहती कि मैं प्रेग्नन्ट हो वो आज बहुत ही खुश थी और जॉन बहुत ही जादा कन्फियूस्ट हो गया कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जब सलीमा और नेविल अकेले थे तो नेविल सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया सलीमा ने नेविल को बहुत मारा फाइनली वहां के शेव की मदद से वो नेविल को मार डालती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो नेविल उसे बहुत मारता और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैलल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सीसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं चाह सकता पर यह सब बात सीसिल को पता चल गई यह लेटर वो पर थी है उसे वो बात करती है उसने कहा कि मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोईस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्राइवरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पुरी तरीके से मुझसे प्यार नहीं करता सीजिल हो फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएगा वो जौन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से ओ लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जौन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकन हो गी जौन उनकी जगह पर लेट भोझता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जौन का शेयफ फ्रेंट जौन के लिए सलीमा पर नजज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके murder के लिए Henry Salimah को ढून रहा था उसे ढून तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने Salimah को दे दी उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता Salimah भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि Henry उसके father है हिन्री जब घर पर आये तो एजी उस पर बहुत ही गुसा थी कहती है या तुम कुछ भी करने नहीं वाले हिन्री कहता है मैं मेरी बेटियों के लिए हमेज़ा सही बात चाहता हूँ वो इस सारी बात को दबा देगा यहाँ में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब एजी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जाओ ने हर जगा पर सलीमा को ढूड़ा पर फाइनली उसे ढूणडी लेता है यह दोनों एक दुसरी को मिलकर बहुत दिखुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गन थी उसने जाओ को हतकड़या पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर पहुश गये यह वही लोग है जिनको मरने से जॉन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं चापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जॉन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मुझे किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे इससे मुवमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहतों तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिवेशन आइकों दावनें मत बुलिएगा हम फिर से मिलेंगे और इक निमोगे साथ तब तेके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया